नमस्कार, आप देख रहे हैं स्वतंत्र खबर, जन की आवाज सच्चाई के साथ। पीपीपी मोड पर संचालित हो रहे जिला अस्पताल का नाता विवादों से छूटने का नाम नहीं ले रहा। जिला अस्पताल लोगों के इलाज व अपने रवैये को लेकर हमेशा सुर्खियों में बना रहता है। ताज़ा मामला तब सामने आया जब पाँच साल की लड़की को उसके परिजन जिला अस्पताल में हल्के बुखार के कारण लाते हैं, जिसके बाद जिला अस्पताल बच्ची को दो दिन एडमिट करने के बाद परिजनों को बच्ची की पित्त की थैली में 9 mm की पथरी बता दी जाती है। इसके बाद आनन फानन में बच्ची के परिजन बच्ची को लेकर बेस अस्पताल श्रीनगर पहुंचते हैं, जहां डॉक्टर परिजनों को पथरी न होने की बात बताते हैं, जिसके बाद परिजन जिला पौड़ी पहुंचकर जिला अस्पताल के एमएस के समक्ष अपनी समस्या बताते हैं, जिसके बाद एमएस विजय आडावाला भी इस बड़ी गलती को स्वीकार करते हुए गोलमोल जवाब देते हुए दिखाई दिए। इस पूरे मामले में बच्ची के परिजन द्वारा जिला अस्पताल पौड़ी के संबंधित डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई की मांग की गई है। बच्ची के परिजन कुलदीप बिष्ट ने बताया कि यही कोई पहला वाकया नहीं है जहां डॉक्टरों की लापरवाही देखने को मिल रही है। उन्होंने कहा कि इससे पहले भी कई बार जिला अस्पताल पौड़ी में लोगों के साथ इस तरह के हादसे हो चुके हैं, लेकिन अभी तक किसी भी प्रकार की कार्रवाई शासन प्रशासन द्वारा नहीं की गई। उधर पौड़ी विधायक राजकुमार पौरी का कहना है कि मामला उनके संज्ञान में अभी आया है। उन्होंने कहा कि इस मामले को दिखाने के निर्देश दिए गए हैं और इस मामले में दोषी पाए जाने पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि जिला अस्पताल में इलाज को लेकर अब स्थानीय जनता का विश्वास भी उठने लगा है। वहीं इस तरह सरकार द्वारा पीपीपी मोड पर संचालित अस्पतालों में इस तरह अनदेखी होना एक बड़ी बात सामने आ रही है।
देखिए, बिल्कुल सही बात है कि डॉक्टर धन सिंह रावत जो स्वास्थ्य मंत्री हैं वो लगातार इन पीपीपी मोड में संचालित हो रहे अस्पतालों का निरीक्षण कर रहे हैं और निरीक्षण के दौरान इनकी जो व्यवस्थाएं उन्हें चाक चौबंद बता रहे हैं। लेकिन एक तरफ आप देख रहे हैं कि किस तरह की अव्यवस्थाएं इस जिला अस्पताल में फैली हुई हैं, चाहे वो पाबौ में बात करे जाए, चाहे जहां भी ये पीपीपी मोड में संचालित हो रहे हैं वहां इसी तरह की व्यवस्थाएं हैं जिसका खामियाजा हम जैसे लोगों को भुगतना पड़ रहा है।
शिकायत ये आई है कि छोटे बच्चे को अल्ट्रासाउंड यहाँ पे हुआ था, इसमें नाइन एम एम की पथरी दिखाई दी डॉक्टर साहब ने, लेकिन ये बाहर जब कराया गया एक्सरे तो कोई पथरी नहीं थी। मेरे संज्ञान में भी बात आई है, मैंने एमएस को निर्देशित किया है कि वो इसकी जानकारी लें और जांच कराएं और अगर किसी की तरफ से कोई गलती हुई है तो उसको इस बात के लिए चेतावनी दी जाए कि भविष्य में इस प्रकार की पुनरावृत्ति ना हो, या अगर कोई उनको गलतफहमी हुई है तो उस गलतफहमी का निवारण कर निस्तारण करें।
ठीक है।
जो मुझे जानकारी मिल रही है, निश्चित रूप से मैं सीएमएस से बात करता हूँ कि ऐसी गलतियाँ नहीं होनी चाहिए, मेजर गलतियाँ ये और इस तरह की गलतियाँ होंगी तो निश्चित रूप से इनको जो है इस हॉस्पिटल से मतलब काम नहीं मिलना चाहिए। क्यों? क्यों कार्रवाई होनी चाहिए? क्यों कि ये तो जान माल का खतरा है। अगर किसी को गलत रिपोर्ट बता देंगे और डॉक्टर उसको सजेस्ट करेगा कि चीर फाड़ करो, ऑपरेशन करो, ये तो बड़ा बड़ा मामला है। ऐसा होना नहीं चाहिए और मैं इस संज्ञान को लेते हुए बातचीत करूंगा।
अपने क्षेत्र की खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। सबसे पहले खबर को पाने के लिए।